आज हम बनाएंगे Motichoor Ke Laddu. लड्डू में सबसे ज़्यादा लोग Motichoor Ke Laddu खाना पसंद करते हैं, खासकर बच्चे तो इसे बहुत पसंद करते हैं। आज हम एकदम हलवाई के जैसा Motichoor Ke Laddu बनाकर आपको दिखाते हैं। इसे बनाने के लिए आपको बूंदी तलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो लड्डू बनाने के लिए हम सबसे पहले चाशनी को बनाएंगे। चाशनी के लिए हम इस बाउल में चार कप चीनी निकाल लेते हैं। एक कप, दो कप, तीन कप और ये चार कप। पतीला हमने गैस पर रख दिया है, गैस हमारा ऑन है। चाशनी के लिए हम पतीले में दो कप पानी डाल देते हैं। पानी डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे चार कप चीनी। अब चीनी को हम बराबर चलाते हुए पहले गलाएंगे। चार कप चीनी के लिए हमने दो कप पानी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि लड्डू के लिए हमें चाशनी गाढ़ा बनाना है। चीनी गल गए हैं। अब इसमें हम फूड कलर डालेंगे। यहाँ पर हमने येलो और रेड कलर लिया है। इसे हम चाशनी में डालकर मिला लेते हैं। फूड कलर ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो न डालें, लेकिन कलर डालने से लड्डू दिखने में अच्छा लगता है। हलवाई लोग भी इसी तरह कलर डालकर लड्डू बनाते हैं। आप देख सकते हैं चाशनी अच्छे से उबल रहा है। अब इसे हम मीडियम आंच पर पाँच मिनट तक पकाएंगे, जिससे चाशनी थोड़ी गाढ़ी हो जाए। लेकिन हमें कोई तार की चाशनी नहीं बनानी है, केवल हम चाशनी को हल्का गाढ़ा होने तक पकाएंगे। चाशनी को हमने पाँच मिनट तक पका लिया है। अब ये हल्के गाढ़े हो चुके हैं। अब इसमें आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर डालकर मिलाएंगे। इलायची पाउडर मिलाने के बाद अब इसमें हम बूंदी डालेंगे। लड्डू के लिए हमने यहाँ पर तीन कप रेडीमेड बूंदी लिया है। आप देख सकते हैं हमने एकदम छोटे दाने वाला बूंदी लिया है। यह बूंदी मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाते हैं। इसी से हम लड्डू को बनाएंगे। पहले हम चाशनी में दो कप बूंदी डालकर मिला लेते हैं, जिससे बूंदी चाशनी में डूब जाए। अब इसमें हम एक कप बूंदी और डालकर मिलाएंगे। पूरे तीन कप बूंदी हमने चाशनी में डाल दिया है। अगर आपके पास इस तरह का कप नहीं है तो किसी कटोरे से चीनी, पानी और बूंदी को नाप कर डालें। अब बूंदी को हम चाशनी में तब तक पकाएंगे जब तक बूंदी चाशनी को सोख न ले। अभी ये आपको काफ़ी पतला दिख रहा होगा, लेकिन ये जैसे जैसे पकता जाएगा तो चाशनी को सोख लेगा। इसे हम ढकेंगे नहीं, इसी तरह थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहेंगे।
अब धीरे धीरे बूंदी चाशनी को सोख रहा है। अभी हम इसको दो से तीन मिनट तक और पकाएंगे। अब ये लड्डू पूरी तरह से पक चुका है। बूंदी ने चाशनी को अच्छे से सोख लिया है। इसी स्टेज पर अब हम गैस को बंद करेंगे और बूंदी को हम गैस से उतार कर रख देते हैं ठंडा होने के लिए। इसे हम ढकेंगे नहीं। लगभग पाँच मिनट बाद बूंदी ऊपर से ठंडे हो गए हैं, लेकिन ये अभी नीचे से ज़्यादा गर्म है, इसलिए इसे हम थोड़ी थोड़ी देर में चलाते हुए पंखे की हवा में ठंडा करेंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडे हो जाएंगे तभी लड्डू बनाने में आसानी होगी। अब ये लड्डू पूरी तरह से ठंडे हो गए हैं। इसमें अब हम दो चम्मच खरबूजे के बीज डालकर मिलाएंगे। बीज को हम लड्डू में हाथ से फैलाकर डाल देते हैं। आप चाहें तो इसमें काजू, किशमिश, पिस्ता भी डाल सकते हैं। खरबूजे के बीज हमने लड्डू में मिला दिया है। अब हम लड्डू बनाना शुरू करेंगे। यहाँ पर हमने थोड़ा सा पानी लिया है। लड्डू बनाने से पहले हम हाथ में पानी लगाएंगे। हाथ में पानी लगाने से लड्डू साफ और चिकने बनेंगे और लड्डू बनाते समय हाथ में चिपकेंगे नहीं। अब थोड़े से बूंदी हम हाथ में लेकर लड्डू बना लेते हैं। लड्डू को हम हलवाई के साइज में बना रहे हैं, लेकिन आप इसे छोटे या बड़े साइज में बना सकते हैं। आप देख सकते हैं हमने इस तरीके से एक साथ दो लड्डू बनाया है। इसी तरह हम सारे बूंदी के लड्डू बनाएंगे। Motichoor Ke Laddu बनाना सबसे आसान होता है, क्योंकि ये गोल करते समय टूटकर बिखरते नहीं। इस लड्डू को लगभग सभी बना सकते हैं। एक एक करके हमने सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लिया है। आप देख सकते हैं हमारे इस तरीके से हलवाई जैसा मोतीचूर के लड्डू बना है। हलवाई लोग इसी तरीके से मोतीचूर के लड्डू बनाते हैं। इसे बनाने के लिए आपको बूंदी तलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप भी यह Motichoor Ke Laddu किसी भी मौसम में, किसी भी त्यौहार पर बना सकते हैं।